हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे स्वस्थ हैं, मस्त हैं और तंदुरुस्त हैं। तो आज मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ, मतलब कि ये जो चैप्टर है इससे रिलेटेड प्रश्नावली 9.1 का हल लेकर आया हूँ। इसमें हम मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि प्रश्नों को कैसे आप लोगों को सॉल्व करना है। चैप्टर ये आप लोगों ने काफ़ी अच्छे से पढ़ा हुआ है और उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में भी आई होगी, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम भी नहीं रही होगी। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं हम निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक के पदों एवं गुणांकों को पहचानिए। पद और गुणांक को पहचानना है भैया कि किसमें कितने पद है और कितने गुणांक है। ठीक है, तो यहाँ पर तो हम लिखेंगे व्यंजक। क्या लिखेंगे बेटा? व्यंजक। यहाँ लिखेंगे हम पद और यहाँ लिखेंगे हम इसके गुणांक। आ गई बात समझ में? या किसी को कोई प्रॉब्लम है? कोई ऐसा बच्चा है? नहीं। चलो, पहला है five x y z square minus three z y, ठीक है। दूसरा one plus x plus x square, तीसरा चार एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है। फिर इसी में दिया हुआ है चार x square y square minus चार x square y square z square plus z square, ठीक है। इस तरह से दिया हुआ है, इस तरह से आपको पूरा दिया हुआ है। इसके बाद अगला दिया है तीन minus P Q plus Q R minus R P, फिर हमें दिया है एक्स बटे दो प्लस वाई बटे दो प्लस माइनस एक्स वाई, इस तरह से, ठीक है। अब हमें क्या करना है, पहले हमें यहाँ पर लिखना है कि भैया कितने पद हैं और फिर इनके गुणांक बताने हैं। तो भैया हमें सीधा सीधा सा पता है कि यहाँ पर व्यंजकों में पदों एवं गुणांकों को पहचानना है, पद और गुणांकों को पहचानना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपके पास कौन से पद है, एक तो पाँच एक्स वाई जेड स्क्वायर और माइनस के तीन जेड वाई। कितने पद है बेटा? दो पद है। कितने पद है? दो पद हैं, ठीक है। गुणांक क्या है? पहला का गुणांक है पाँच और दूसरे का गुणांक है माइनस तीन। इसी तरह से इसके पद कितने? एक, एक्स और एक्स स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं गुणांक की बात करता हूँ तो तीनों के गुणांक क्या है? एक, एक और एक गुणांक है। अगले में पद की मैं बात करता हूँ तो चार एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ठीक है, माइनस चार x square y square z square और एक है तुम्हारे पास जेड स्क्वायर। कितने पद हुए बेटा? तीन पद हुए। अब इनके गुणांक की बात करता हूँ तो पहले का गुणांक कितना है? चार है, दूसरे का गुणांक माइनस चार है और तीसरे का गुणांक क्या होगा? एक होगा। इसी तरह से अगले में मैं पद की देखता हूँ तो पद कौन कौन से? तीन minus P Q, Q R और माइनस आर पी, इसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो गुणांक और पद की मैं बात करता हूँ तो ये हो जाएगा तीन, फिर माइनस एक, फिर यहाँ पर एक और फिर माइनस एक, ठीक है। इसी तरह से लास्ट वाले में अगर आप देखते हो तो एक्स बटे दो, वाई बटे दो, ठीक है, और माइनस एक्स वाई बटे वाई, minus x y, sorry minus x y. तो इसमें हमें क्या देखना है, पद कितने हैं, गुणांक कितने हैं। तो पद कितने? तीन। और गुणांक की यदि मैं बात करता हूं तो इसका गुणांक है एक बटे दो, इसका है एक बटे दो और ये है माइनस एक। तो इस प्रकार से हम इसे सॉल्व करेंगे। अब आपको ये होमवर्क करके बताना है कि इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या है, ठीक है।
चलो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है आपसे, क्या कहता है आपसे, कहा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित बहुपदों को एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी के रूप में वर्गित वर्गीकृत कीजिए और श्रेणियों में किसी में भी नहीं हो वो भी बताइए। तो भैया देखो ये आ जाएगा एक पदी, ठीक है, यहाँ आ जाएगा द्विपदी, क्लियर, इधर आ जाएगा त्रिपदी, ओके, और बहुपदी को लिख देंगे हम साइड में, यहाँ लिख देंगे बहुपदी, ओके। चलो भाई, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले एक पद कहाँ कहाँ नजर आ रहा है, यहाँ कितने पद है, दो पद है, तो ये x प्लस वाई दो पद है, ये एक हजार जो है सिर्फ और सिर्फ एक पद है। अगले में, अगले में बहुत सारे पद है, मतलब कि x plus x square plus x cube plus x की घात चार, मतलब बहुत सारे पद है, तो इसको अलग कर दो। फिर हम देखते हैं यहाँ पर ये रहा हमारे पास क्या है, सात प्लस वाई प्लस पाँच एक्स, मतलब कि कितने पद, तीन पद, जितने पद उसमें डाल दो बस, ठीक है। यहाँ कितने पद, दो पद, तो ये हो जाएगा दो वाई माइनस तीन वाई स्क्वायर, ठीक है। इधर देखो इसमें कितने पद, तीन पद, दो वाई माइनस तीन वाई स्क्वायर प्लस चार वाई क्यूब। फिर अगले में देखो अगला क्या है, पाँच एक्स माइनस चार वाई प्लस तीन एक्स वाई। चलो फिर अगला देखो दो पद, तो चार जेड माइनस पंद्रह जेड स्क्वायर। फिर अगला देखो इसमें भी बहुत सारे पद, मतलब कि A B plus B C plus C D plus D A, ठीक है, इसमें भी बहुत सारे पद। इसके बाद पी क्यू आर, मतलब कि एक सिंगल पद। फिर आपके पास है यहाँ पर ये देखो P square Q, P square Q plus P Q square, ठीक है। इसके बाद लास्ट वाले में दो पद, तो दो पी प्लस दो क्यू। तो हम क्या देख रहे हैं, इनको हमने कैटेगरी के अनुसार हमने क्या किया, इन्हें बदल दिया, ठीक है। जितने पद है उस खंड में हमने लिख दिए, और बहुपदी में कौन से हैं, ये दोनों हैं हमारे पास। बस आपको यही देखना है, क्या देखना है कि भैया यहाँ पर प्लस माइनस चिन्ह है और उनसे पहले कितने पद बन रहे हैं, बस इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। चलो भाई सेट है मामला यहाँ तक। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए, मतलब कि योग करना है। अब आपको दिया है पहला कि A B minus B C minus B C, अच्छा कोमा दिया है, comma B C minus C A, comma C A minus A B. अब कोमा हटाओ प्लस का चिन्ह लगाओ, कोमा हटाओ प्लस का चिन्ह लगाओ, ठीक है। चलो लग गया। चलो भाई किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखो यहाँ पर देख रहे हो ये प्लस का ए बी, ये माइनस का ए बी गया, ये सी ए प्लस माइनस का, ये प्लस का ये गया, ये बी सी माइनस का, ये बी सी खत्म। तो क्या मिला, zero plus zero plus zero, कितना होगा भैया, जीरो होगा। खत्म कहानी। इस तरह से आपको इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। अगले को देखते हैं। अगला तुम्हारे पास है second, A minus B plus A B comma B minus C plus B C comma.
C minus A plus A C. अब आपको क्या करना है, कॉमा हटाना है और प्लस माइनस लगाना है। तो A minus B plus A B plus B minus C plus B C plus C minus A plus A C, ठीक है। चलो अब कोई कोई कट रहा है क्या, जो कट रहा है उसको तो रवाना कर दो और जो बच रहा है उसको रहने दो, ठीक है। अब अगर हम यहाँ से कुछ और देख पाते हैं तो हमें क्या नज़र आ रहा है, हमें यहाँ नज़र आ रहा है ए माइनस बी, ठीक है, मतलब कि ये ए बी है, ये ए बी है और, और क्या है तो हमारे पास, और क्या है बेटा हमारे पास, और हमारे पास बी सी है और हमारे पास ए सी है, मतलब ए बी, बी सी और ए सी, ठीक है। A minus B, B minus C और सी माइनस ए। अगर हम इसमें देखते हैं तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं भाई, क्या नज़र आ रहा है आपको यहाँ से अगर आप देख रहे हो इन दोनों में से, इन दोनों में से अगर आप देखोगे तो अगर हम ए कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा यहाँ पर, माइनस बी और बी, मतलब कि ये तो हो जाएगा जीरो। यहाँ से अगर मैं बी कॉमन ले लेता हूँ, बी कॉमन ले लेता हूँ तो वन माइनस सी और सी, मतलब कि ये भी हो जाएगा वन। और यहाँ से भी मैं कॉमन ले लेता हूँ तो फाइनली मुझे क्या मिल रहा है, जो सेम सेम है मैं उनको ले लेता हूँ साथ में, सेम सेम को मैं क्या करता हूँ साथ में ले लेता हूँ। जब मैं साथ में लेता हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, ए माइनस ए, ठीक है। देखो साथ में A minus A plus B minus B plus C minus C, A minus A plus B minus B plus C minus C. एक तो ये मिला इनमें से भाई, एक एक जैसे दिखने वालों को मैंने क्या किया, साथ में ले लिया। क्या किया बेटा, साथ में ले लिया और कुछ नहीं किया, ठीक है। चलो अब यहां से और क्या मिल रहा है मुझे, और मिल रहा है plus A B plus B C plus C A. Clear भाई, इसको, इसको और इसको, इनको मैंने जो ए ए है उनको साथ में ले लिया, बी बी को साथ में ले लिया, सी सी को साथ में ले लिया और कुछ नहीं किया। यहां से ये हो जाएगा, ये कैंसिल, ये कैंसिल और ये कैंसिल, क्या मिला यहाँ पर finally, A B plus B C plus C A, और यही आपका आंसर है। इसके अलावा आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, इतना सा छोटू सा पार्ट है। अगला देखो आप, अगला आपके पास टू पी square क्यू, ठीक है, और क्यू square है, ठीक है, फिर है minus three P Q, minus three P Q plus four, फिर कॉमा है, फिर फाइव है, फिर साथ में क्या दिया हुआ है सेवन पी क्यू और plus seven P Q minus three P square Q square, three P square Q square. अब अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो भाई इसमें मुझे यहाँ पर थर्ड वाले में सीधा सा नज़र आ रहा है कि पहले क्या करना है, कॉमा हटाना है। क्या करना है बेटा, कॉमा हटाना है। तो कॉमा हटा के क्या कर देंगे, प्लस का साइन लगा देंगे। क्या कर देंगे, प्लस का साइन लगा देंगे। लगा दिया। चलो तो अब यहाँ से, अब यहाँ पर आपको सेम चीज जो कॉमन आ रहा है उनको कॉमन ले लो और जो नहीं आ रहा है उनको रहने दो, खत्म बात। देखो अभी आपके पास टू पी क्यू square और ये पी square क्यू square, मतलब कि two P square Q square ये आपके पास साथ है और माइनस तीन पी square क्यू square इनको साथ ले लेते हैं, माइनस तीन पी क्यू और यहाँ पर कितना है plus seven P Q, ठीक है। और क्या है हमारे पास यहाँ से, यहाँ से और क्या है हमारे पास, यहाँ से फाइव है ओनली, ठीक है, प्लस फोर और प्लस फाइव, तो यहाँ से कितना मिलेगा minus P square Q square, यहाँ से प्लस फोर पी क्यू और यहाँ पर नाइन, यही आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर मिलेगा इसका। इस तरह से हमें इन्हें सॉल्व करने हैं और कुछ नहीं करने। अब बताओ क्या किसी को कोई दिक्कत? बिल्कुल भी नहीं सर, इतना आसान है ये। तो चलो भैया ये वाला अब आपको होमवर्क में करना है, ठीक है, इस तरह से प्रश्नों को इनको सॉल्व करना है। चलो अगला देखता हूँ। अगला मेरे पास है चौथे में क्या करना है, इनको घटाइए, घटाना है आपको, मतलब आपको दिया है twelve A minus nine A B plus five B minus three, ठीक है, इसमें से किसे घटाना है, इसमें से घटाना है four A minus seven A B और plus three B plus twelve. तो इसको पहले कर दो ब्रैकेट में बंद, क्यों? उसका कारण ये है कि इसमें से फर्स्ट वाले में से सेकंड वाले को घटाना है, तो इस twelve A minus nine A B plus five B minus three, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, इस माइनस को करो अंदर मल्टीप्लाई, तो minus four A plus seven A B minus three B और प्लस माइनस ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व। क्या किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई ऐसा बच्चा जिसे डाउट है, कोई ऐसा बच्चा जिसको नहीं समझ में आया? चलो अब ये ए ए वालों को साथ ले लो, बी बी वालों को साथ ले लो, जो जैसे नजर आ रहे हैं उनको साथ लेते जाओ, ठीक है, ताकि ज़्यादा यहाँ पर इधर उधर चीज़ें ना हो। बी बी वालों को साथ ले लेते हैं, ठीक है, चलो, और माइनस तीन और माइनस बारह, तो यहाँ से मिलेगा आठ है और यहाँ से मिलेगा माइनस दो ए बी और यहाँ से मिलेगा प्लस दो बी और यहाँ से मिलेगा माइनस पंद्रह। तो फाइनली आपको सॉल्व करने पर जो मिलता है यही आंसर आपका यहाँ पर आएगा। बस इस तरह से हमें क्या करना है, इनको घटाकर हल करना है। आगे बात समझ में, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं, या कोई ऐसा बच्चा है जिसे डाउट है, या कोई ऐसा बच्चा है जिसको नहीं समझ में आया, फटाफट से बता दो। क्लियर? चलो बी वाला देखते हैं। बी वाले में क्या है, पाँच एक्स वाई माइनस दो वाई जेड, पाँच एक्स वाई माइनस दो वाई जेड, फिर माइनस दो जेड एक्स प्लस माइनस दो जेड एक्स प्लस दस एक्स वाई जेड, यही है। चलो भाई इसमें से घटाना है माइनस तीन एक्स वाई, तीन एक्स वाई, पाँच वाई जेड प्लस पाँच Y Z minus seven Z X. लो भाई, ठीक है। अब यहाँ से पाँच एक्स वाई माइनस दो वाई जेड माइनस दो जेड एक्स प्लस दस एक्स वाई और जेड, इस माइनस को करो अंदर मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा माइनस का तीन एक्स वाई माइनस का पाँच वाई जेड और प्लस का सात जेड एक्स, हो गया। चलो अब आपके पास सेम चीज, एक्स वाई एक्स वाई को साथ लो, वाई जेड वाई जेड को साथ लो, बस इसके अलावा कुछ नहीं करना। तो यहाँ पर हम देखते हैं पाँच एक्स वाई और माइनस तीन एक्स वाई, माइनस दो वाई जेड और माइनस पाँच जेड, पाँच वाई जेड, ठीक है, माइनस दो जेड एक्स और प्लस सात जेड एक्स और प्लस दस एक्स वाई जेड, ये ऐसे ही। यहाँ से कितना मिलेगा, दो एक्स वाई और यहाँ से सात वाई जेड, ठीक है, और फिर इधर पाँच जेड एक्स और प्लस दस एक्स वाई जेड, ये हमारे पास इसका मान मिलेगा। इस तरह से हमें इसको क्या करना है, हल करना है, बस ये ध्यान रखो आप। ओके, चलो एक और करते हैं। इसमें क्या दिया है, अट्ठारह माइनस तीन पी, बड़ा दिया है थोड़ा, अट्ठारह माइनस तीन पी और क्या है, माइनस ग्यारह क्यू प्लस पाँच पी क्यू, माइनस ग्यारह क्यू प्लस पाँच पी क्यू, ठीक है, और minus two P Q square, minus two P Q square plus five P square Q, इसी तरह से है। हाँ, इसमें से घटाना है फोर पी square क्यू को, फोर पी square क्यू और minus three P Q, minus three P Q और क्या करना है, माइनस आठ पी प्लस सात पी, माइनस आठ पी प्लस सात पी और भी है ना, चलो माइनस दस, माइनस दस, ये पूरा दिया है। तो सबसे पहले ये जो बाहर वाला माइनस है ना, इसको पूरा अंदर गुणा कर दो, तो अट्ठारह माइनस तीन पी माइनस ग्यारह क्यू प्लस पाँच पी क्यू माइनस दो पी क्यू square प्लस पाँच पी क्यू square क्यू, ठीक है, माइनस चार पी square क्यू प्लस तीन पी क्यू प्लस आठ पी माइनस सात पी प्लस दस, हो गया ये। चलो अब जो जो साथ साथ है एक जैसा नजर आ रहे हैं उनको साथ में ले लो, माइनस का तीन पी प्लस का आठ पी माइनस का ग्यारह क्यू और प्लस का, एक मिनट, इधर भी पी इधर भी की, एक बार एक चेक कर लेते हैं। अच्छा सात क्यू है ये, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर क्यू है आपके पास, ठीक है, यहाँ पर क्यू है, यहाँ क्यू है, मतलब कि ये क्यू और ये क्यू। चलो तो यहाँ से हम क्या देखते हैं, यहाँ से हम देखते हैं माइनस के साथ क्यू। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो और क्या आ रहा है, और आ रहा है आपके पास प्लस पाँच पी क्यू और इधर से आ जाएगा प्लस तीन पी क्यू, ठीक है, माइनस दो पी क्यू square और माइनस चार पी, चार square वाला कुछ है क्या यहाँ पर, square वाला कुछ है क्या यहाँ पर, जल्दी से देख लो एक बार। इसमें square एक और बार देख लेते हैं, बचा तो नहीं था। पाँच पी क्यू square, चलो तो ये हो गया, ठीक है। यहाँ से हो गया माइनस के दो, माइनस के दो पी square क्यू, ठीक है, पी क्यू square. और इधर से, इधर से अगर मैं देखता हूँ पी क्यू square है, इधर भी पी square क्यू है, एक बार दोनों को देख लेते हैं, पी square क्यू है और पी square क्यू है, अच्छा, और ये है पाँच पी क्यू square. यहाँ पर क्यू square कहाँ है आपके पास? क्यू square वाला एक और ढूंढना है हमें। क्यू square वाला कौन सा है? क्यू square वाला सिर्फ और सिर्फ यही है, इसके अलावा नहीं है, ठीक है, मतलब इसके अलावा नहीं है। चलो ओके, क्यू square वाला सिर्फ और सिर्फ एक ही है, माइनस का दो पी क्यू square, माइनस दो पी क्यू square और प्लस पाँच पी क्यू square. इसमें हमने एक छोड़ दिया, एक छोड़ दिया, मतलब कि इसको इस तरह से लिखेंगे प्लस पाँच पी क्यू square फिर प्लस पाँच पी क्यू square, तो यहाँ पर भी आ जाएगा प्लस पाँच पी क्यू square, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास प्लस पाँच पी क्यू square, फिर minus five P Q square Q minus four P square Q, और ये आ जाएगा माइनस का सेवन प्लस का टेन और माइनस का एटीन। चलो भैया, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये हो जाएगा माइनस का एटीन और माइनस का सेवन, माइनस एटीन और माइनस सेवन, माइनस सेवन ही है ना, सेवन के साथ में और कुछ है क्या? नहीं है, नहीं है। माइनस का सेवन, एक मिनट एक बार और चेक कर लेते हैं, नहीं है। यहाँ पर टेन है माइनस का और यहाँ एटीन है, अच्छा यहाँ एटीन है और सेवन है, ठीक है ठीक है ठीक है, प्लस का टेन है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखना यहाँ से, यहाँ से अगर हम देखेंगे, यहाँ से अगर हम देखेंगे तो एटीन और इसकी बात करते हैं टेन की, टेन प्लस का है माइनस का, ये देखना पड़ेगा एक बार, माइनस का टेन है, माइनस का टेन है तो इधर हो जाएगा प्लस का, ठीक है, तो ये एटीन प्लस का और टेन प्लस का। चलो तो यहाँ से कितना मिलेगा, माइनस के फाइव पी और यहाँ से माइनस के एटीन क्यू, ठीक है, और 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 सॉरी यहाँ प्लस का फाइव पी मिलेगा, ठीक है। यहाँ से कितना मिलेगा, एट पी क्यू, यहाँ से मिलेगा minus seven P Q square और माइनस नाइन, यहाँ से फाइव पी square क्यू, अच्छा ये प्लस का है, ये प्लस का है, तो यहाँ से मिलेगा हमें प्लस का पी square क्यू और प्लस ये कितना हो जाएगा हमारे पास, यहाँ से 18 प्लस का है और ये 10, तो यहाँ से कितना हो जाएगा 28। लो भैया ये आपके पास इसका आंसर आने वाला है। इस तरह से हमें इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो आप लोगों को कैलकुलेशन में मिस्टेक नहीं करनी, क्योंकि इधर उधर लेने में आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग सकता है, तो आप लोग इसका ध्यान रखना, ठीक है बेटा। तो ये आज हमारा जो था, ये हमारा सेशन था किससे रिलेटेड, ये पूरा सेशन था प्रश्नावली 9.1 के प्रश्नों से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से समझ में आई है, किसी बच्चे को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं रही है, ठीक है। फिर मिलेंगे बेटा नए सेशन में, मतलब कि कल की क्लास में। और कल की क्लास में क्या करने वाले हैं, कल की क्लास में हम इसके आगे का जो हमारा रहेगा उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, आगे की एनसीईआरटी एक्सरसाइज को, ठीक है। तब तक सारे बच्चे स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें, शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद के साथ में। Bye bye.